नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक कोई भी आपकी इच्छा से रिलेटेड है। अगर आपकी कोई मनोकामना है, कोई इच्छा है जिसको आप पूरा करना चाहते हैं, पूरी नहीं हो रही हो, <clears throat> तो आप इस विधि से, इस उपाय से आसानी से इस मनोकामना को पूरा कर सकते हैं। कैसे करेंगे इसके लिए मैं अभी आगे बताऊंगा आपको, और थोड़ा सा इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। आप सभी लोगों ने ओम क्लीम कृष्णाय नमः मंत्र के बारे में सुना होगा। क्लीम मंत्र आकर्षण का मंत्र है, क्लीम मंत्र माँ काली का मंत्र है, क्लीम मंत्र माँ कामदेव का है, भगवान कामदेव का मंत्र है। और इसमें ब्रह्मा विष्णु महेश इन तीनों भगवान की सम्मिलित शक्ति समाई हुई है। इसमें त्रिदेवों का वास है और इसमें माँ काली हैं, भगवान कामदेव हैं और भगवान कृष्ण जी हैं। तो यहाँ पर भी त्रिदेव हैं। मंत्र बहुत शक्तिशाली है और क्लीम शब्द आकर्षण का मंत्र है। ये सब चीज को आकर्षित करने की क्षमता रखता है। चुंबक की तरीके से काम करता है। जैसे चुंबक लोहे को खींच लेता है, लेकिन ये दूसरे प्रकार का चुंबक है, ये दूसरे प्रकार का मैग्नेट है। ये इस ब्रह्मांड में जो भी आपकी कामनाएं हैं, जो भी आपकी कामना है इस ब्रह्मांड में, जो जो आप सोच सकते हो, वो सबको खींचने की ये क्षमता रखता है। इसमें एक समस्या ये है कि जिस समय भी आप इस मंत्र का जाप करें, उस समय आपका चित्त और दिमाग साफ सुथरा होना चाहिए, नकारात्मक नहीं होना चाहिए, सकारात्मक होना चाहिए। ठीक है, नकारात्मक नहीं होना चाहिए, सकारात्मक होना चाहिए। तो इस सकारात्मक उपाय से अगर आप करते हैं तो निश्चित ही आपको फायदा मिलेगा और आपके सारे काम भी ये मंत्र बना सकता है। अब सभी लोग तो इस मंत्र को करते हैं, किसी ने बीज मंत्र को किया क्लीम, किसी ने ओम क्लीम कृष्णाय नमः किया। अब ओम क्लीम कृष्णाय नमः जब उसके आगे ओम लग जाता है तो इसके आगे परम ब्रह्म शब्द जुड़ गया, और साथ ही साथ जब कृष्णाय पीछे लगा तो इससे यह साबित हो गया कि मैं उन चुंबक रूपी भगवान श्री कृष्ण जो मोहिनी स्वरूप वाले हैं, जो सब कुछ देने में समर्थ हैं, जो ब्रह्मांड के अंदर की सारी चीजों को चुंबक के तरीके से खींचकर मुझे प्रदान करने में सक्षम है, उन भगवान को मैं नमस्कार करता हूँ। तो यहाँ ये बात तो समझ में आ रही है कि यहाँ सीधा सीधा हमारा जो संबोधन है वो भगवान हम श्री कृष्ण को कर रहे हैं।
अब चाहे तो इस मंत्र को आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं, आप चाहे तो ओम क्लीम सूर्याय नमः, ओम क्लीम भास्कराय नमः, ओम क्लीम कालिके नमः, इस तरीके से कर सकते हैं। और बहुत सारे और भी मंत्र हैं, जैसे आपने सुना होगा ओम ह्रीम श्रीम क्लीम। तो सभी मंत्र एक दूसरे के पूरक हैं, बीज मंत्रों से जुड़े हुए हैं। मुझे ऐसे बहुत सारे इसके पहले भी comment आ चुके हैं कि मैंने इस मंत्र से इतना पाया, इतना पाया, और एक मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि क्लीम मंत्र से कैसे आपका प्यार आपको छोड़कर चला जाता है। यानी अगर आपके साथ कोई स्वार्थी प्यार होगा, कोई गलत इंसान होगा, तो वो छोड़ के चला जाएगा, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण की शक्ति को वो नहीं बर्दाश्त कर सकता है। गलत इंसान आपके साथ नहीं जुड़ेगा। लेकिन आज का मेरा जो वीडियो है वो रिलेटेड है कि कैसे आप अपनी इच्छा को इस मंत्र के द्वारा पूरा कर सकते हैं। अब आपको करना क्या है, मैं बहुत टेक्निक आपको बता रहा हूं। आप रोज सोते हैं और सुबह उठते हैं, ये आपकी दैनिक दिनचर्या है, इसमें कोई शक नहीं है। हर दिन आप सो रहे हैं, हर दिन उठ रहे हैं। लेकिन अब से, आज से जब भी ध्यान दीजिएगा, जब भी या तो बुधवार हो या फिर गुरुवार हो, बुधवार या गुरुवार, ये दोनों दिन, एक दिन बुधवार भगवान श्री कृष्ण का होता है और दूसरा दिन गुरुवार भगवान नारायण का होता है। और किसी दिन नहीं, बुधवार या गुरुवार के दिन अब की बार आप डेली रात के ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर अलार्म लगा लीजिएगा। अब उसके बाद ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर ग्यारह दिनों तक आपको अलार्म लगाना और हर ग्यारह दिन आपको मंत्र ग्यारह ही बार कहना है, ओम क्लीम कृष्णाय नमः, ओम क्लीम कृष्णाय नमः। ग्यारह दिनों तक बुधवार या गुरुवार से ग्यारह बार आपको ये मंत्र कहना है और अपनी मनोकामना को या तो मन में सोचना है या भगवान से कहना है। आप चाहें तो एक कार्ड बोर्ड पर या कोई सफेद चीज पर अपनी मनोकामनाओं को लिखकर सामने रखकर भी इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। अगर आपने इस तरीके से किया और आपका कोई भी एक काम उस सब कामों में से एक काम भी हो जाता है तो आप इस मंत्र को आगे बढ़ा सकते हैं। देखिए, एक बात समझ लीजिए, जो भी हम भगवान से मांगते हैं वो होता है, किसी को जल्दी किसी को धीमे। ये आपके अपने खुद के कर्मों पर निर्भर करता है कि आप कितने अच्छे थे, कितना भगवान को आप मानते हैं और अभी आप किस तरीके की जीवन शैली को जी रहे हैं। अगर आपके अच्छे कर्म थे पिछले समय और अभी भी आपके अच्छे कर्म हैं तो निश्चित ही भगवान आपको जल्दी देंगे जो आप चाहते हैं। हो सकता है कि शुरू में आपकी छोटी-छोटी चीजें आकर्षित हों, चुंबक जैसी खिंचे, लेकिन आगे आपको बड़ी चीजें भी मिल सकती हैं। तो यही सारी चीज़ें मैं आपको बताने के लिए इस वीडियो के माध्यम से आया था। बाकी जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। अभी के लिए आपकी इस जो पथ को आपने चुना है उसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूं कि आप अध्यात्म मार्ग पर चल रहे हैं। आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और सभी लोग खुश रहें, स्वस्थ रहें और आपकी आध्यात्मिक उन्नति होती रहे। नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।